Hello friends, welcome to my channel Truth Of Share Market. So discuss कर लेते हैं stocks for twenty third Feb two thousand twenty four Friday के लिए। आज अगर आपने देखा होगा तो लास्ट में एक बाउंस आया था एंड अगर आपने मेरी दूसरी वीडियोस देखी होंगी जो हम बैंक निफ्टी के एनालिसिस करते हैं तो उसमें क्लियरली मेंशन था कि आज के लिए केवल एक ट्रेड है, that is कि हाँ बाउंस जब आएगा तो उसे किस तरह प्ले करना है। सो लास्टली वो बाउंस आया एंड काफ़ी अच्छा बाउंस आया। अब बात कर लेते हैं आज कल के लिए। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन करना। स्टार्ट करते हैं with H D F C bank. H D F C bank start करने से पहले इंस्टा पर आप मुझे फॉलो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। आज हम लाइव गए थे एंड वहाँ पर तेरह रुपये की चीज़ खरीदी थी जो ऑलमोस्ट हंड्रेड पे बुक की थी एंड उसके बाद वो दो सौ ढाई सौ गई क्योंकि बाईस हज़ार का सी बाई किया था व्हेन मार्केट इज़ इक्कीस नौ सौ पचास। ठीक है, सो देख लेना अगर चाहो तो, वो लाइव वीडियो उसमें डली हुई है एंड उसको फॉलो कर लीजिए सो that कभी भी मैं लाइव हूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आया, आइदर यूट्यूब आइदर इंस्टा। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं अब। और H D F C bank की बात करें तो फोर्टीन ट्वेंटी फोर, अब ये लेवल दैट इज़ इम्पोर्टेंट. ठीक है, ये अगर ब्रेक करता है तो फिर आपको वापस ये ऊपर ज़्यादा दिखेगा कहाँ तक, fourteen thirty five and then fourteen forty five. यहाँ पर अगर मैं एस एल की बात करूँ तो फोर्टीन ट्वेंटी टू का आपका एस एल रहेगा, छोटा सा, सॉरी फोर्टीन नाइनटीन का एस एल रहेगा। ठीक है, यानी ऑलमोस्ट पाँच पॉइंट का एस एल रहेगा, बट हाँ टारगेट दस पॉइंट के तो दैट दैट्स ओके। फोर्टीन फिफ्टीन के नीचे अगर आपको मिलता है फिफ्टीन पॉइंट फाइव, इसके नीचे मिलता है तो हम सेल कर सकते हैं for the target of fourteen zero seven and then thirteen ninety eight. यहाँ पर अगर हम बात करें एस एल की तो एस एल आपका फोर्टीन ट्वेंटी का रहेगा। ठीक है, so that's about H D F C bank. कोई भी लेवल पर अगर कोई ब्रेकआउट कैंडल है तो उसका लो भी आप एस एल मार्क कर सकते हो, है ना, इस वे में भी आप प्लान कर सकते हो अपनी ट्रेड्स को। नेक्स्ट अगर हम बात करें एक्सिस बैंक की, तो एक्सिस बैंक ने वही uh, काफ़ी अच्छा मूवमेंट चल रहा है एंड ये एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके चल रहा है ना। अब यहाँ पर क्या है, अब ये थोड़ा बुलिश है ना, क्योंकि इसने अपना टेन एटी फाइव का जो इम्पोर्टेंट लेवल था उसका ब्रेकआउट किया और फर्स्ट टाइम तो वो फेल कराते ही हैं, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, उसी पे सपोर्ट लिया एंड यहाँ पर सर्वाइव कर रहा है। अब यहाँ पर कितने दिन सर्वाइव करता है वो अलग चीज़ है, बट हाँ इलेवन ज़ीरो फाइव के ऊपर निकलता है तो इलेवन सेवनटीन यानी इलेवन थर्टी तक के टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। इलेवन नाइन्टी एट पॉइंट फाइव आपका यहाँ पर एस एल बनेगा और नाइन्टी थ्री के नीचे निकलता है तो eighty five and then seventy five आपको यहाँ देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पर अगर हम बात करें तो इलेवन नाइन्टी सेवन आपका यहाँ एस एल बनेगा। So that's about Axis bank. Next बात कर लेते हैं, so that is Reliance. Reliance काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल पे है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये यहाँ पहले दो बार आया था और यहाँ से सेलिंग प्रेशर जनरेट हुआ था, बट इस बार क्या होता है, एक तो एक और चीज़ इसमें नोटिस करना, ये higher high higher low kind of structure बना रहा है, तो अब वापस हाई बना के फिर प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो यहाँ तक आ सकती है 2947, है ना। तो इसमें मैं आपको प्लानिंग थोड़ा ये इन चीज़ों पे भी फोकस करना चाहिए। 68 क्रॉस होता है तो हम 81 पे बुक कर लेंगे और यहाँ वेट करेंगे, अ, बेरिश कैंडल बनने का, सो that ये जब नीचे आए लोअर लो बनाने के लिए, सॉरी हायर लो बनाने के लिए, तब हम उस साइड में ट्रेड लें। बट हाँ 85 81 अगर यहाँ सर्वाइव करता है तो फिर आपको 98 तक का टारगेट देखने को मिलेंगे, बट उस टाइम इसके ऊपर ही रहना चाहिए, जैसे नीचे आया निकल जाना है ना, ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करना। 58.7 इसके नीचे जाता है तो सेलिंग प्रेशर जनरेट होगा कहाँ तक, अ, 2947 एंड then 2927। ये लेवल टूटेगा तब आपका बड़ा, अ, फॉल, अ, Reliance में देखने को मिलेगा। बट देखो एक चीज़ मैं बताऊँ, अ, अभी ये था कि double top kind of structure Nifty बनाए एंड फिर फॉल करे, और उस टाइप से फॉल स्टार्ट भी हुआ था, बट जो लास्ट में बाउंस आया ना, और अगर वो कल सस्टेन कर गया तो फिर यहाँ से हम एक अच्छी रैली देखने हमें मिल सकती है। कहाँ तक, फिर वो बाईस पाँच सौ तेईस हज़ार ही इस टाइप से चल जाएगी, है ना। तो इन चीज़ों का ध्यान, इन चीज़ों पे भी फोकस करना, इसलिए मैं बोलता हूँ जो भी मेरी एफ आई एस डेटा वाली वीडियो होती है उसका स्टार्टिंग के 2-3 मिनट देख लिया कीजिए, जहाँ पर एफ आई एस के डेटा का डिस्कशन है ना। चलिए अगर बात कर लेते हैं Infosys। Infosys की बात करूँ तो 1684 इसके ऊपर निकलता है तो 1694 एंड then 1709। यहाँ पर अगर हम एस एल की बात करें तो 1678 का यहाँ पर एस एल रहेगा, और अगर 75 के नीचे जाता है तो सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी कहाँ तक, 69 एंड then 61। यहाँ पर भी एस एल की बात करें तो यहाँ पर आपका एस एल 78.5 का रहेगा, ठीक है। सो, uh, that's about Infosys। ये इसने भी अपनी एक रेंज में जिसमें प्ले कर रहा था उसका ब्रेकआउट दिया है, ठीक है। तो इसमें भी अब कल मूवमेंट अगर मेरे को अगर कल एक स्टॉक कैप्चर करना है तो मैं Infosys कैप्चर करूँगा। क्यों कैप्चर करूँगा? बाइंग साइड में, अगर बाइंग साइड में कोई भी ब्रेकआउट होता है। क्यों? क्योंकि काफ़ी दिनों से पटाई पिटाई हो रही है और अब ये चलने लगा है ना। तो यहाँ पर आपको एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, है ना। चलो अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं। So that is our, uh, S B I. S B I अभी देखो काफ़ी अच्छा मूवमेंट हो चुका एंड उसके बाद कंसोलिडेशन काइंड ऑफ ही चल रहा है, इसमें थोड़ा बहुत मूवमेंट देता है फिर वापस आता है फिर मूवमेंट देता है, ठीक है। तो ये काफ़ी दिन हो चुके हैं, तो, अ, अभी अवॉइड करो। मेरे हिसाब से तो 77.48 के ऊपर निकलता है तभी बाय करना, बट कोई इसमें पर्टिकुलर में बाय करता है तो उसके लिए 69 का लेवल इंपॉर्टेंट होगा। ये टूटता है तो फिर आपको 72.5 एंड then 77.48 यहाँ तक का टारगेट मिलेगा। देखो ये भी क्या है, यहाँ ऊपर जाएगा और यहाँ से इसमें भी प्रॉफिट बुकिंग आएगी। देखो ये हायर हाई फिर लो बनाया, फिर हायर लो बना, हाई बनाया, फिर उससे इससे हाई लो बनाया, तो इसी टाइप से थोड़ा हाई बनाएगा फिर यहाँ तक आके लो बनाएगा, है ना। तो इसको भी थोड़ा समझ के चलना है ना। एसएल की बात कर लेते हैं। एसएल बाइंग साइड के लिए आपका रहेगा दो दो पॉइंट का एसएल रहेगा ना, 2 पॉइंट्स के एसएल यहाँ पर आपको लेके चलना है। अ, 68 के साथ 66 एंड और 62 के साथ 64 से, ठीक है। So that is your S L. TataMotors की बात करें, अच्छा कल के रेडार में एक और चीज़ रखना टाटा मोटर्स है ना, क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि देखो ये एक क्लोजिंग बेसिस पे अगर यहाँ पर देखूँ तो एक ट्रेंड लाइन था जिसका इसने ब्रेकआउट किया है ना, तो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट करने के बाद क्या होगा, अब यहाँ सर्वाइव करता है तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट हमें अपसाइड देखने को मिलेगा। अदरवाइज़ क्या है, ये, ये lower high lower low kind of structure बना रहा है। लेवल क्या इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, 934 के ऊपर निकलता है तो nine nine forty and nine forty nine तक के लेवल ईजीली अचीव होंगे अगर ये सर्वाइव करता है इसके ऊपर। तो 28 टूटेगा तो 23 एंड 16 तक के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, जैसा पैटर्न चल रहा है उसके हिसाब से। इसके जस्ट नीचे जाते ही that is not a selling opportunity, that is a buying opportunity, buy on dip है ना। सेल ऑन राइज कहाँ का किया जाता है, जो ये हायर हाई बना दे उसके बाद आपको नेगेटिविटी का वेट करना होता है, कोई भी नेगेटिव आपको इम्पैक्ट मिले तो आपको सेल करना होता है। यहाँ पर नहीं, नहीं बता रहा, यानी अब ये तो उल्टा चल रहा है ना, लोअर हाई लोअर लो बना रहा है, तो इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ मिलेगी। जो हायर हाई हायर लो बनाते हैं उसमें जब हाई टूटता है और उसके बाद ऊपर जाता है तो वहाँ पर हमें नेगेटिव कैंडल्स का वेट करना होता है, सो दैट हम जब वो लोअर लो बनाने, सॉरी हायर लो बनाने जाए तब हम उसमें एंट्री लें। ओके, अडानी की बात कर लेते हैं। अच्छा इसमें एस एल, अच्छा लेवल ही डिस्कस नहीं हुआ अभी तो। 928 के नीचे जाता है तो 23 एंड 16। यहाँ पर अगर मैं एस एल की बात करूँ तो 31 का आपका एस एल रहेगा फॉर बाइंग साइड, एंड अगर सेलिंग साइड की बात करूँ तो दैट इज़ वो ही, वो भी 31 ही रहेगा ना। So that is your hard S L in TataMotors. Next बात कर लेते हैं अडानी। अडानी में क्या है, देखो अडानी भी कंसोलिडेशन ही कर रहा है जैसे आपका एस बी आई कर रहा है, बट हाँ 3275 टूटेगा तो आपको 3300 एंड 3335 तक के लेवल देखने को मिलेंगे। एस एल यहाँ पर हम 15 पॉइंट का एस एल, यानी ये लोअर रेंज का एस एल लेके चलेंगे। 60 अगर टूटता है नीचे तो फिर आपको वन सेकेंड 40 एंड 10 तक के लेवल देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पर अगर हम एस एल की बात करें तो यहाँ एस एल आपको 65 का लेके चलना, ओनली 5 पॉइंट का एस एल लेके चलना, इससे ज़्यादा नहीं लेके चलना है ना। तो that's about Adani and I hope यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। एक तो इंस्टा आईडी को ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि कभी-कभी मैं वहाँ लाइव चला जाता हूँ, ठीक है, जब मैं फ्री रहता हूँ ना, तो वो नोटिफिकेशन आपको मिल जाएँगे एंड उसमें जो भी हेल्प हो सकती है ना वो मैं उसमें आपको करा करूँगा, ठीक है। And second please like and comment किया कीजिए और जितना हो सके शेयर कीजिए, है ना। Thank you.